दोस्तो नमस्कार ऐसी इस्तिती कभी नहीं थी राश्टपती खामोश हो जाएं प्रधान मंत्री मुखोटा ओड़ ले और अपराधी संसत जिस पर आरोप लगे हूँ वह चकाचौंद और चमकीली गाड़ी में इस देश के संसत के भीतर आकर खड़ा हो जाए और फप्तिया कस्ता हुआ नजर आए ऐसी इस्तिती कभी नहीं थी कि टेली वीजन के स्क्रीन पर ठाके लगते हुए दिखाई दे और तो और पास को कानून जो सुप्रीम कोट के जरिये बनाया गया पास किया गया उसको भी बदलने की गुहार जिस पर आरोप लगे हैं वो खुले तोर इजहार करता हुआ दिखाई दे और पुलिस जुनों ने न्याय की गुहार लगाई उन्हें ही अपराधी करार दे कर उनके खिलाफ कारवाई की शुरुआत कर दे ऐसी इस्तिती यकीनी तोर पर कभी नहीं थी तो क्या वाकई इस देश के भीतर में न्याय की गुहार एक अपराध सरीखी परिस्तिती हो चली है क्या वाकई इस देश की सत्ता जब कोई जीत कराता है तो उसकी जीत अपने छाती पर टांग कर और एक मुखोटे की शकल में ओड़ कर चलती है और क्या वाकई इस देश के सांसत की ताकत चाहे उस पर कितने भी विभत्स और संगीन आरोप क्यों ना लगे हो उसे कोई छू नहीं सकता है और पुलिस की पहल यकीनी तोर पर इस देश की महिला पहलवानों के किलाफ जो कारवाई हुई और जो शब्द निकल कर आए उसन ये इस देश की पहचान लोकतांत्रिक रस्ट के तोर पर है नियाय और समविधान के आसरे चलती है जहां पर जनता अपने नुमाइंदों के जरिये नियाय को होते हुए देखना चाहते हैं ये सारी बातें क्या धाई की धरी रह गई क्योंकि विनेश फोगाट ने तीन पन खुदा सत्ता के असल चहरे को सामने ला देते हैं ऐसी परिस्तिती इस देश के भीतर कभी नहीं थी और यह निर्ने लिया जाता है की अब जो मेडल Commonwealth से जीत कर लाए है जो medal Asian Games में जीत कर लाए जो medal Olympic में जीत कर लाए हैं उन medal को मागंगा के हवाले कर दिया जाए क्योंकि पवित्र तो सिर्फ मागंगा है इस देश में पवित्रता का राग ना प्रधान मंत्री ओडे ना राष्ट पती ओडे परिस्तिती इतनी विकट इनके सामने और उसके बाद जिंदगी जीने का कोई मकसद बचेगा नहीं क्योंकि किसी सैनिक की तरह तैयारी करते हैं हम भी और इस देश के लिए medal जीतते हैं हम और जब जीत के आते हैं तो प्रधान मंत्री घर की बेटी हमें ही कहते हैं और ये देश सर आँखों पर बैठाता है हमें ही लेकिन जब हमारे साथ यौन्शोशन होता है और हम आरोप लगाते हैं तो आरोप वाला शक्स चमकीली गाड़ी में इस दिल्ली के भीतर घुसते ह हुए उस नई नवेली संसत के बाहर खड़े होकर फोटो खिचवाता है और इस देश के प्रधान मंत्री भी सिर्फ देखते रह जाते हैं या सिर्फ उनकी जरुरत देखने भर की हो जाती है ऐसी परिस्तिती कभी नहीं थी तो मा गंगा के हवाले मेडल्स को करने के बाद इस देश में जीने का क्या मतलब रह जाएगा शायद यह एक ऐसा निर्णय है जो आमरन अंशन की दिशा में ले जाता है और आमरन अंशन का मतलब यह है कि अब हम जीना नहीं चाहते हैं या इस देश के भीतर लोगों को कहीं कोई जागरिती आ जाए या उनके भीतर कोई शब्द किसी तरीके से चुभो दे जहां पर इस बात का फैसला हो जाए कि यह देश यहां के लोग इन लड़कियों के साथ खड़े हैं या फिर जिस पर आरोप लगा है और जो सत्ता है जो अपने मदहोशी में है उसके साथ खड़े हैं यह तैक करना होगा और इसी लिए इंडिया गेट पर आमरन अंशन की शुरुवात हरिद्वार में मा गंगा में स्टिसरजन मेडल्स को करने के बाद बैठेंगे तो यह एक ऐसा राजनितिक ऐलान नहीं है बलकि इस देश के भीतर नयाय की गुहार लगाते हुए और समविधान इस देश का कानून इस देश का उसकी भी अवेलना किस रूप में हो रही है उसके खिलाफ यह शब्द है और शायद यह एक ऐलान है आज शाम छे बजे हरिद्वार में मा गंगा में यह मैडल विसरजित किये जाएंगे और उसके बाद दिल्ली पहुँचकर इंडिया गेट पर आमरन अंशन के लिए ब और में अन्ना हजारे को भी देखा आंदोलन इस तेजी से पनपाथा किस देश की संसद तक हिल गई थी और संसद हिलने के बाद सरकार को कहना पड़ा कि जो बड़े-बड़े करप्ट होते हैं उनके खिलाफ भी अब हम लोकपाल बिल बना रहे हैं और पारलेमेंट के भीत ये निर्णय सामुहिक तोर पर लिया गया था तो क्या मौझूदा वक्त में एक सांसद जो बीजेपी का सांसद है और उसके खिलाफ कारवाई करने से समुची सत्ता घबरा रही है दिल्ली की पुलिस घबरा रही है अफायार दर्ज करने में उनकी घबराहट थी ये सारी परिस्तितियों के भीतर हमें लगता है एक छण के लिए उस पत्र को पहले पढ़ना चाहिए जो पत्र विनेश फोगाट ने तीन पन्नों का लिखा है ये पत्र दरसल कई सवालों को खड़ा करता है ये पत्र कई लोगों को कटगरे में खड़ा करता है ये पत्र इस देश म सम्विधानिक पदों पर बैठे हुए शक्स की दरसल उस मुखोटे को उतारता है जिसको लेकर यह देश कभी उन मुखोटे को छूना नहीं चाहता था क्या महिला पहलवानों ने अपने साथ यौन पीडन के लिए न्याय मान कर कोई अपराद किया है ये पहला सवाल है चार सवालों में पहला सवाल यही है दूसरा सवाल है कि पुलिस और तंत्र हमारे साथ अपरादियों जैसा वहवार कर रही है जबकि उत्पीड़क खुली यह इस देश में कानून के राज की धजियां उड़ाने वाले शब्द हैं। पत्रकारों से बात करते हुए कह रहे हूं यह चौथा सवाल है। लेकिन इसके बाद की परिस्तिती इस देश के भीतर में कई सवालों को खड़ा करती है। यह मेडल अब नहीं चाहिए क्योंकि हम इन्हें पहन कर हम जब इन्हें पहनते थे और तो इन्हें पहना कर हमें मुखोटा बना कर सिर्फ अपना प्रचार करता था यह तंत्र। यह प्रधान मंत्री तो नहीं है जिन्होंने घर बुलाया था क्योंकि यह बहुत साफ तोर पर कहने से चूकती नहीं है कि वो सांसद जो लोटे तो उन्होंने अपने तोर पर हमारे उस मेडल को अपने गले में पहना, हमारे गले में पहनाया। प्रधान मंत्री ने भी तो कमोवेश उस मैडल को उसी रूप में देखा था इसलिए अगला शब्द है ये तेजी सफेदी वाला तंत्र और फिर हमारा शोशन करता है हम उस शोशन के खिलाब बोलें तो हमें जेल में डालने की तैयारी कर लेता है इन मैडलों को हम गंगा में बहाने जा रहे हैं क्योंकि वह मा गंगा है जितना पवित्र हम गंगा को मानते हैं उतनी ही पवित्रता से हमने महनत कर इन मैडलों को हासिल किया था ये मैडल सारे देश के लिए पवित्र है और पवित्र मैडल रखने की जगा पवित्र मा गंगा ही हो सकती है ना कि हमें तंत्र कौन है इस देश की रास्टपती जो खामोशी के साथ रह गई जिसका जिक्र स्पत्र में हुआ है उन शब्दों को हम बताएं उससे पहले वह एक और बात कहती है कि मेडल हमारी जान है हमारी आत्मा है इनके गंगा में बह जाने के बाद हमारे जीने का कोई मतलब नही रह जाएगा इसलिए हमें इंडिया गेट पर आमरन अंशन पर बैट जाएंगे इंडिया गेट हमारे उन शहीदों की जगा है जिनोंने देश के लिए अपनी देह त्याग दी हम उतने पवित्र नहीं लेकिन अंतराश्टी अस्तर पर खेलते वक्त हमारी भावना भी उस स हर वो खिलाडी कर सकता है हर वो सैनिक कर सकता है हर वो प्रोफेशनल कर सकता है लेकिन नेता नहीं कर सकता है क्योंकि अंतराश्टी ये मंच पर उसकी परतिसपरदा नहीं होती है उसकी परतिसपरदा तो देश के भीतर होती है तो उसके भीतर सैनिक सा जज़बा नहीं होता इस देश को लेकर वो सम्मान उन नेताओं में नहीं होता है जो अंतरास्टिय तोर पर देश के लिए जीने और मरने के आधार पे संगर्श करते हुए नजर आते हैं क्योंकि इसके बाद शब्द बहुत साफ लिखे गए हैं आप पवित्र तंत्र अपना काम अपनी जगा करता रहे हम अपना काम अपनी जगा पर करेंगे अब लोग को सोचना है यानि इस देश को सोचना है कि वह किसके साथ खड़े होंगे बेटियों का उत्पीडन करने वालों के साथ जो तेज सफेद वाले तंत्र के साथ खड़ा ह इसलिए हम शाम छे बजे अपने मेडल मा गंगा के हवाले कर देंगे वहां विसरजन कर देंगे और इस देश के हम सधा अभारी रहेंगे लेकिन इससे पहले जो अपवित्र स्थिती इस देश के भीतर राजनितिक तोर पर खड़ी हो चली है उसको लेकर जिन शब्दों का इ ना सिर्फ उनके भीतर का गुसा है बलकि सड़ गल चुके इस ववस्था को समाले हुए उस राजनितिक सत्ता पर कटाक्च है जो सोचता है कि सत्ता उसके पास रहे तो फिर नयाय का कोई मतलब नहीं सिर्फ सत्ता पास में रहनी चाहिए यह एक ऐसी परिस्तिती है जो आमर नंशन इस देश के भीतर सत्ता को पलटने की ताकत रखता है यह भी इस देश ने बाकूबी जिया है समझा है लेकिन उसके बाद की परिस्तिती जरा यह समझने की कोशिश कीजिए क्या कुछ इनके साथ घटा और जो कुछ इनके साथ हुआ है उसे भी इनोंने अपने जरी ये चीजों को सामने रखा है। उन्होंने महसूस किया कि हम महिला पहलवान अंदर से ऐसा महसूस कर रही है जैसे इस देश में हमारा कुछ बचा ही नहीं है। और ये आपको बता दे दिल्ली के जंतर मंतर से जब जमावडा उठा और उसके बाद पुलिस ने उन्हें पकड़ा तो उसके बाद उन्हें ठाने ले जाकर देर शाम में छोड़ा जरूर लेकिन फिर उनके खिलाव जब F.I.R. दर्च की तो फिर उनकी खोज भी शुरू कर और दिल्ली बॉर्डर का इलाका हो या हरियाना का इलाका हो इन इलाकों में या पश्चमी उत्तर परदेश का इलाका हो खेतों में ये लड़कियां छुप रही थी जो अलग-अलग तरीके से समर्थन दे रही थी इन महिला पहलवानों को सोचिए किन परिस्तिती में होगी न्याय की गुहार लगाते हुए दिल्ली के जंतर मंतर तक पहुची और उसके बाद ये हालात क्योंकि कल पूरा दिन हमारी कही महिला पहलवान खेतों में छिपती रही और तंत्र को पकड़ना तो उत्पीड़क को चाहिए था जिसने की यौन्शोशन किया है लेकिन वह पीडित महिलाओं को उनके साथ जो कर रहा था उसमें धरने को खत्म करना उन्हें तोड़ना उन्हें डराना सब कुछ कर रहा था लेकिन इस्तिती यही नहीं रुकी इस देश की राष्टपती को लेकर भी सवाल किये गए लेकिन उससे पहले यह लिखा गया कि अब लग रहा है कि हमारे गले में सजे इन मैडलों का कोई मतलब नहीं रह गया है इनके लोटाने भर से हमें मौत महसूस हो रही है लेकिन अपने आत्प सम्मान के साथ समझौता करके भी क्या जीना इसलिए आमरन अंशन की दिशा में इस मैडल के प्रिसरजन के बाद का सवाल सीधे तोर पर देश के सामने इन महिला पहलवानों ने रख दिया है लेकिन सवाल तो इस देश के राष्टपती और प्रधान मंत्री से भी है इसलिए ये सवाल किया गया कि राष्टपती को लोटाए इन मैडलों को ये हमारे जहन में जरूर चल रहा था और हम सोच रहे थे कि राष्टपती तो प्रथम नागरिक होते हैं तो उन्हें तो ये मैडल लोटाया जा सकता है जो खुद इस वक्त एक महिला है लेकिन मन ने कहा क्योंकि वह हमसे सिर्फ दो किलो मीटर की दूरी पर थी और वो बैठ कर देखती रही और कुछ भी नहीं उन्होंने कहा ये कैसे ही परिस्तिती है कि एक लड़की न्याय की गुहार वह भी यौन शोशन के किलाफ और इस देश की राष्टपती महिला अदिवासी जो पहली बार बनी है वह भी खामोश और दूरी सिर्फ दो किलो मीटर की यानि जंतर मंतर से राष्टपती भवन द घर की बेटियां बताते थे ये शब्द है विनेश पोगाट के जो हमें घर की बेटियां बताते थे मन नहीं माना क्योंकि उन्होंने एक बार भी अपने घर की बेटियों की सुधबुद नहीं ली बलकि नई संसत के उद्घाटन में हमारे उत्पीडक को बुलाया यानि ब्रजबुशन शरंद सिंग को बुलाया और वह तेज सफेद वाली चमकदार कपड़ों में फोटो खिचवाता रहा उनकी सफेदी हमें चुब रही थी मानो कह रही हो कि मैं ही तंत्र हूँ और अगर जिसने यौन शोशन किया वही तंत्र है और उसको निमंत्रन प्रधान मंत्री का और प्रधान मंत्री के साथ वह उसी संसत भवन के भीतर जहां पर वह खुशी के साथ अपनी सफेज चमचमाती गारी में खुश है और उसके कब आई थी ये सिर्फ आप कल्पना कर सकते हैं शायद इसी लिए अब तीन सवाल इस देश के सामने हैं पहला सवाल न्याय की गुहार में महिला पहलवानों को क्या वाकई अब आमरन अंशन की परिस्तिती में जाकर खुद की जिंदगी को खत्म कर देना चाहिए ये देश त दूसरा सवाल इस देश के भीतर में जो कानून का राज है अगर वो डगमगा चुका है अगर उसके आसरे न्याय की गुहार कोई भी लगाए और वो सत्ता के करीब नहीं है सत्ता के अनकूल नहीं है तो उसे न्याय नहीं मिलेगा तो क्यों और किस रूप में इस देश के भीतर सरकारें सम्विधान की शपद लेकर कानून के राज का जिक्र करती है क्या राजनिती और सत्ता की राजनिती ने इस देश को अंदर से इतना खोखला बना दिया है यह फैसला भी आफी के सामने है और तीसरा बड़ा फैसला है जो आमरन अंशन के साथ इस देश के भीतर जागृती अगर पैदा करता है और लोगों को यह महसूस होता है कि शायद न्याय का मतलब क कोई एक पॉल्टिकल पार्टी नहीं है और शायद इस देश के भीतर लोकतांत्रिक परिस्तिती और महिलाओं के सम्मान का जिक्र राजनितिक सत्ता के आसरे नहीं चोड़ा जा सकता है तो लोट चलिए एक छण के लिए उन आमरन अंशन को समझने के लिए जब यह देश अ एक जुट होती चली जा रही थी अन्ना हजारे के अंदोलन के वक्त रामलिला मैदान में नया सवाल यह है कि पहली बार इतनी निराशा पहली बार इतना आक्रोश पहली बार इस देश के सिस्टम को लेकर खुली चुनावती और पहली बार इस उस देश की सिस्टम को चलाने वाले रहनुमाओं के चेहरे से मुखोटा उतार कर उस तंत्र को जनता के सामने रखने की परिस्तिती इन महिला पहलवानों ने दिखाई है। आमरन अंशन की शुरुवात होती है, मनाये की ये देश जागरित हो जाए। मनाये की ये देश न्याय के साथ खड़ा हो। मनाये की ये देश अपरादियों के तंत्र को कुचलने की तिशा में कई कदम आगे बढ़ने को तैयार हो। मनाये अन्था ऐसी इस्तिती कभी नहीं बहुत बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया